कांग्रेस पार्टी के नेता Deepak Singh हमारे साथ मौजूद हैं बातचीत के लिए। सर, आज भारतीय जनता पार्टी की बैठक चल रही दिल्ली में, पिछड़े नेताओं को बुलाया गया है वहाँ पे और 2024 की तैयारी कर रहे हैं, इसको किस तरह से देख रहे हैं आप लोग?
मुझे लगता है 2024 में पिछड़ों को एक बार फिर से धोखा देने की साजिश के लिए मीटिंग बुलाई होगी। अगर उनमें हिम्मत थी तो जिस तरह से पिछड़ों के आकलन के लिए जनगणना की बात चल रही है, पिछड़ों को क्या हक दिया है, कांग्रेस पार्टी सहित सारे विपक्षी दल इसकी मांग कर रहे हैं, सार्वजनिक कर देते। अधिकारियों से लेकर मंत्रियों से लेकर उद्योगपतियों तक में सिर्फ गुजरात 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 का ही भरमार है। और जब वोट लेने की जरूरत होती है तो बैकवर्डों को, पिछड़ों को बुलाकर उन्हें लुभाने का काम किया जाता है, वो भी चुनाव के ठीक पहले। तो मुझे लगता है एक बार हो गया, दो बार हो गया, अब हिंदुस्तान का पिछड़ा भारतीय जनता पार्टी के झांसे में नहीं आएगा। आने वाले समय में UTTAR Pradesh में भारतीय जनता पार्टी को उसका जवाब मिल जाएगा।
एक सवाल ये था कि Akhilesh yadav कल बैठक हुई थी, उसमें तमाम बातें हुई, कई नेता कह रहे हैं कि पैंसठ सीटों पर हम लोग चुनाव लड़ेंगे, तो क्या ये मान के चला जाए कि गठबंधन की गांठ खुल चुकी है?
नहीं, बिल्कुल नहीं। देखिए, Akhilesh yadav जी अभी भी INDIA का जो गठबंधन अभी तक टूटा नहीं है लोकसभा चुनाव के लिहाज से, उसके UTTAR Pradesh में सबसे बड़ी पार्टी के नेता हैं। तो उनको लगता है, पहले भी चुनाव लड़े हैं वो, उसके बाद जब चुनाव उत्तराखंड के एक सीट पर चुनाव लड़ रहे थे, कांग्रेस पार्टी समर्थन कर रही थी। अगर उन्हें लगता है कि वहाँ चुनाव लड़ना चाहिए मध्य प्रदेश में, तो अपनी पार्टी का विस्तार करने के लिए काम कर रहे हैं, बेहतर हो। लेकिन जो परिणाम आने हैं, पूरा देश कह रहा है, पहली बार गोदी मीडिया भी कह रहा है कि सारे राज्यों में जहां पर उपचुनाव हैं, कांग्रेस पार्टी प्रचंड बहुमत साथ जीत रही है और उसे कोई भी नहीं रोक सकता।
केजरीवाल जी को बुलाया गया है, ईडी ने समन किया है, उनको पूछताछ के लिए बुलाया जा रहा है।
देखिए, अरविंद केजरीवाल जी ने कांग्रेस पार्टी के लिए क्या-क्या नहीं कहे थे, क्या-क्या नहीं बोले थे, उनमें से एक भी प्रमाण सामने नहीं आया। लेकिन तब भी कांग्रेस पार्टी लोकतांत्रिक पार्टी थी, इस तरह की वैमनस्यता नहीं की, किसी को जेल नहीं भेजा, किसी पर मुकदमा नहीं किया। लेकिन आम आदमी पार्टी के नेता चाहे संजय सिंह जी रहे हों, चाहे मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल जी रहे हों, जो जो बातें उन्होंने कही हैं, चाहे शिक्षा को लेकर कहा हो, चाहे भारतीय जनता पार्टी के विनाश को लेकर कहा हो, चाहे विकास में कोई भारतीय जनता पार्टी की भागीदारी न होने के लिए कहा हो, चाहे भ्रष्टाचार को लेकर कहा हो, सब जस्टिफाई है। कांग्रेस पार्टी पहले से इन सवालों पर भाजपा घेरती रही है। तो भारतीय जनता पार्टी लोकतांत्रिक पार्टी नहीं है, डरती है विरोधियों से, डरती है विरोध से, और डरती है जब सच्चाई सामने लाकर कोई विरोधी दल का नेता खड़ा होकर कह देता है तब घबरा जाते हैं। इसलिए अरविंद केजरीवाल पर कार्रवाई करने की साजिश चल रही है। मुझे लगता है कि भारतीय जनता पार्टी जिस ढर्रे पर चल रही है, कहो उन्हें जेल न भेज दे, चूंकि डरी हुई पार्टी, डरी हुई सरकार है।
शुक्रिया बहुत बहुत। Deepak Singh ने बहुत सारी बातें कही और कहा कि अरविंद केजरीवाल को जेल भी भेज सकती है केंद्र की सरकार। कैमरामैन हरिओम के साथ सीमा नकवी, Bharat Samachar, लखनऊ।